Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser. बात करेंगे बिहार शिक्षक भर्ती में कुल कितने आवेदन हुए हैं, कंपटीशन कहां पर सबसे ज़्यादा टफ है और एडमिट कार्ड और परीक्षा तिथि के बारे में क्या लेटेस्ट जानकारी है। इसी के साथ साथ जो भी छात्र यूपी से बीएड करना चाहते हैं, UP B.Ed 2024 के लिए आवेदन चल रहा है। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 3 मार्च 2024, तो जल्दी से फॉर्म आप भर लीजिए। 10 मार्च तक हालांकि आप लेट फ़ी के साथ पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन आप लेट फ़ी के साथ क्यों ही पेमेंट करेंगे जब आपके पास ऑप्शन है। 24 अप्रैल को एग्ज़ाम होगा, 17 अप्रैल को आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे, 30 मई को रिज़ल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो यूपी में बीएड करने के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है, रिज़ल्ट आता है और उसके बाद फिर जून में काउंसलिंग होगी, उसके आधार पर कॉलेज का आवंटन किया जाएगा। फॉर्म भरने की फ़ी जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस 1400 है, एससी एसटी के लिए 700 रुपये है। लेट फ़ी के साथ इतना फ़ी का पेमेंट लगेगा। कोई भी ग्रेजुएशन किया हुआ छात्र यहाँ पर आवेदन कर सकता है, यहाँ पर कोई भी स्पेशलिटी नहीं मांगी जाती है। और ये आपका जो बीएड है ये 2 साल का होगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, 1 साल, 2 साल, 4 साल। तो उस नई शिक्षा नीति में प्रावधान जरूर है कि ट्वेल्थ के बाद 4 साल, ग्रेजुएशन के बाद 2 साल, पीजी के बाद 1 साल में आप बीएड कर सकते हैं, लेकिन वो व्यवस्था अभी तक लागू नहीं हुई है, उसमें भी समय लगेगा। अभी आप यदि बीएड करना चाहते हैं तो कम से कम आप ग्रेजुएशन किए होने चाहिए और 2 साल का ये कोर्स होगा। तो यदि आप तैयारी करना चाहते हैं बेहतरीन तरीके से यूपी बीएड का, तो एक ज़रूरी सूचना आपके लिए। बात करेंगे Uttar Pradesh BEd entrance exam की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। इस बुक की सहायता से दोस्तों आप सामान्य ज्ञान, Hindi, सामान्य अभिरुचि परीक्षण और कला वर्ग को बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयार कर सकते हैं। संपूर्ण पाठ्यक्रम पर आधारित ये बुक है। 2700 से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, 7 प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर भी हैं। तो नए एग्जाम पैटर्न के आधार पर पूरा सिलेबस यदि आपको पढ़ना है तो ये बुक आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। तो चक्षु प्रकाशन का स्टडी गाइड बुक तो अवेलेबल है ही, इनका प्रैक्टिस सेट भी आ गया है। यदि आपको ये बुक्स लेनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, क्लिक करके आप ऑनलाइन ले सकते हैं या फिर मार्केट में भी ये बुक्स इजीली अवेलेबल हो जाती हैं। चलिए बात करते हैं BPSC TRE 3 के लिए कुल कितने आवेदन हुए हैं। तो जानकारी ये निकल कर आ रही है कि लगभग 4.5 लाख कुल आवेदन हुए हैं। 26 फरवरी फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी और उसके बाद छात्रों को मौका नहीं मिला, लास्ट डेट वगैरह नहीं बढ़ा। ऑलरेडी एक बार 23 फरवरी से 26 फरवरी लास्ट डेट हो चुका था। तो टोटल 4.5 लाख के आसपास आवेदन हुए हैं। थोड़ा सा ऊपर नीचे इसमें डेटा हो सकता है, लेकिन इसी के आसपास आंकड़ा गया है। 4,74,000 75,000 के आसपास टोटल रजिस्ट्रेशन हुए थे, जो लास्ट डेटा हमें मिला था।
अब उसमें से कितने लोगों ने फाइनल फ़ी पेमेंट किया होगा, ये आंकड़ा बहुत ही जल्द बीपीएससी द्वारा मिल जाएगा। कहीं चार लाख इकसठ हज़ार का डेटा हमें मिल रहा है, कहीं चार लाख छप्पन हज़ार। मतलब कहने का ये है कि साढ़े चार के आसपास आप मान सकते हैं फॉर्म जो फाइनल सबमिट हुए हैं। टोटल वन टू ट्वेल्थ का मैं बता रहा हूँ। एग्ज़ाम को लेकर मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि एग्ज़ाम कराने की तैयारी है मार्च महीने में। आपको बिल्कुल दोस्तों फोकस होकर तैयारी करने की आवश्यकता है। इस बार कंपटीशन पहले की दो चरणों से काफ़ी कम देखने को मिल रही है। वन टू ट्वेल्थ हर लेवल की भर्ती है, उसके बावजूद यदि साढ़े चार लाख के आसपास आवेदन हुए हैं तो कंपटीशन T R E one, T R E two की तुलना में टी आर ई थ्री में काफ़ी कम है। सबसे अधिक कंपटीशन सिक्स टू एट में है, उन्नीस हज़ार के आसपास सीटें हैं। आवेदन यहाँ पर काफ़ी अच्छे हुए हैं यदि हम अन्य वर्ग से तुलना करें। उसके बाद प्राइमरी में कंपटीशन है और नाइन टेंथ में है। सबसे कम कंपटीशन आपका उच्च माध्यमिक में है, अलेवन ट्वेल्थ के शिक्षक भर्ती में। तो यदि आप इस बार एलिजिबल थे, आवेदन कर दिया है आपने, तो पढ़ाई करिए, इस समय का सदुपयोग करिए, क्योंकि अगला जो टी आर ई फोर है उसमें हालांकि पद काफ़ी अच्छे खासे होंगे, लेकिन कंपटीशन भी उसमें ज़्यादा होगा। नए बी एड डी एल एड के बैच बाईस चौबीस वाले आ जाएंगे, सी टेट एस्टेट वाले अभ्यर्थी आ जाएंगे, तो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। एग्ज़ाम कराने को लेकर जो तैयारी है वो नौ, पंद्रह और सोलह मार्च को कराए जाने की है। बार बार ये खबर आ रही है कि सात से सत्रह मार्च के बीच में आपके एग्ज़ाम करा लिए जाएंगे। एक से दो मार्च के आसपास आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। एग्ज़ाम के एक सप्ताह पहले एडमिट कार्ड बीपीएससी जारी कर देगा। तो बस आपको लगकर पढ़ने की आवश्यकता है। यदि आचार संहिता लग गया मार्च के शुरुआती दिनों में, पहले सप्ताह में या दस मार्च तक भी, तो फिर आपका एग्ज़ाम आगे बढ़ जाएगा और लोकसभा चुनाव के बाद होगा। लेकिन जो तैयारी है वो मार्च माह में ही कराने की है। परीक्षा सेंटर वगैरह देखे जा रहे हैं, सब कुछ फाइनल हो रहा है। यदि सब कुछ ठीक रहा, आचार संहिता पंद्रह मार्च के बाद लगा तो एग्ज़ाम आपका हो जाएगा, नहीं तो एग्ज़ाम में थोड़ा डिले कर दिया जाएगा। सेंटर वगैरह जो फाइनल होंगे उसी सेंटर्स पर, ठीक है। तो फिलहाल आपको क्या करने की आवश्यकता है, बस पढ़ने की आवश्यकता है। आगे कोई और अपडेट आती है, कोई जानकारी मिलती है, मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.